हेलो बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य में एक नई कविता बंदूक नहीं पिचकारी पढ़ेंगे। इस कविता के कवि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना कविता के माध्यम से हिंसा का विरोध करने को कहते हैं और विश्व में प्रेम की भावना को बढ़ाना चाहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर कहीं मिलती बंदूक, उसको मैं करता दो टूक, नली निकाल बना पिचकारी, रंग देता यह दुनिया सारी। इन पंक्तियों में एक बालक कहते हैं कि यदि उन्हें कहीं से बंदूक मिल जाती तो वे उन्हें तोड़ देते और उसकी नली को निकालकर पिचकारी बना लेते, जिससे सारी दुनिया को वे रंगों से भर पाते। वे बंदूक को इसलिए तोड़ना चाहते थे क्योंकि बंदूक हिंसा को बढ़ावा देना चाहती है और कवि को हिंसा बिल्कुल पसंद नहीं है। वे प्रेम की भावना को बढ़ाना चाहते हैं। कौआ बगुला जैसा होता, बगुला होता मोर, लाल लाल हो जाते तोते, होते हरे चकोर। कवि कहते हैं कि यदि बालक को रंग डालने का अधिकार होता तो वे कौआ को बगुला की जैसा दिखाने लगते और बगुला में मोर का रंग डालकर उसे मोर के जैसा रूप दे देते। तोतों का रंग भी वे हरा नहीं लाल रखते और चकोर पक्षी हरे रंग के हो जाते। कवि बालक के माध्यम से सारी दुनिया में रंगों के माध्यम से प्यार फैलाना चाहते हैं। बत्तख नीली नीली होती, पीले पीले बाज, एक दूसरे का मैं फ़ौरन बदलता आज। बच्चों, इन कवि इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि बालक का यदि रंग भरने का अधिकार होता तो वे बत्तख का रंग नीला कर देते और बाज पीले। मैं यानी बालक अपनी पिचकारी से उनका रंग भी बदल डालता। बालक हर पक्षी हर पक्षियों का रंग बदल कर उन्हें पूरे दुनिया को रंगों और प्यार से भरना चाहते थे। और फिर ये जंगल के बीच खड़ा हो ऊंचे स्वर में गाता, जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। यह सब करने के बाद बालक जंगल में खड़े होकर ऊंचे स्वर में गाने को गाते, जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। बच्चों, इस कविता के माध्यम से कवि यही संदेश देना चाहते हैं कि विश्व को बंदूक की आवश्यकता नहीं है, उन्हें रंगों से भरकर प्रेम को बढ़ाने की आवश्यकता है। वे बंदूक को हटाकर बंदूक की जगह पिचकारी को लेने को कह रहे हैं ताकि वे पूरे विश्व में प्रेम की भावना को बढ़ा सकें। आशा है बच्चों, यह कविता अच्छे से आपको समझ में आ गई होगी। आप इन इस कविता को अच्छे से पढ़ेंगे और याद करेंगे। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।